लोग सबा चुनाव सीर पर आ चुके हैं और निर्वाचन आयोग ने भी इस मामले में धीरे धीरे अपने निर्देश और हिदायतें देना शुरू कर दी हैं निर्वाचनायों का ताजा हिदायत पत्र आया है जिसमें ये कहा गया है कि राजनीतिक दल और उम्मीद्वार चुनाव प्रचार, रैलियों या किसी भी तरह के उसमें चुनाव प्रचार कार्य में बच्चों का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं जंडे लेकर चलते हुए या किसी भी जलूस, किसी भी जलसे, किसी भी राजनीतिक रैली का हिस्सा बच्चे नहीं दिखाई देंगे चुनकि निर्वाचनायों ने इसाफ कर दिया है कि सभी राजनीतिक दल और निर्दल्य उम्मीद्वार इसका सकती से पालन करें क्योंकि किसी भी तरह से इसे बरदाश्ट नहीं किया जाएगा और आयोग ने कहा है कि बच्चों का इस्तिमाल इस तरह की चीज़ों में वो अक्षम में है उन्हें क्षमा नहीं किया जाएगा उनके खिलाफ कारवाई की जाएगी ऐसे में सब को हिदायत दे दी गई है तमाम जिला निर्वाचन अधिकारियों, रिटर्निंग अफसर, चुनाओं में जुड़े तमाम लोग जो चुनावी गतिविदियों पर निगाह रखते हैं उन्हें कहा गया है कि वो व्यक्तिगत रूप से इन सारी चीज़ों पर निगाहदारी रखें अगर कोई ऐसी चीज़ हो रही है तो तुरंत उस पर एक्षन लें उनको नोटिस जारी करें उनसे जवाब मांगे और उनके खिलाफ जो भी सकते सकते एक्षन लिया जा सकता है वो किया जाए आयोग ने ये भी कहा है कि चुनावी रैलियों भाषणों और बाकि प्रचार माध्यमों पर कविता कहानी बयान भाषण किसी भी तरह से ये देखा जाए कि विपक्षी यानि जो आपका प्रतिदंद्वी है उसके खलाफ व्यक्तिगत हमला ना हो उस पर व्यक्तिगत हमला ना किया जाए चरित्र हनन का ना करने के बारे में समवेधन शील रहे और आयोग ने ये भी कहा है कि इन दोनों मसलों पर आयोग पूरी तरह से समवेधन शील है और यह उमीद करता है कि निर्वाचन में जुटे हुए तमाम लोग जो निर्वाचन में जिनके हिस्सेदारी है, वो सारे लोग एक तो व्यक्तिगत स्वतंतरदा, व्यक्तिगत समान, व्यक्तिगत मर्यादा का ध्यान रखेंगे, और दूसरे बाल श्रम के उपर उनकी तमाम में बिल्कुल सही रहेगा, क्योंकि उम्मीदवार जब साथ साथ चलते हैं, ढोलनगाडे बसते हैं, तो बच्चों को भी नारे लगाने के लिए साथ लेकर चलते हैं, या फिर उनसे परचे पकड़ा देते हैं उनके हाथों में, और उन्हें थोड़ा से कुछ खाने पीने को दिल्ली से चुनावाज तक के लिए